स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में।
दोस्तों, निवेश करते टाइम आपको हमेशा बहुत स्मार्ट होना ज़रूरी है ताकि आप एक बेहतरीन scheme में बेहतरीन निवेश plan करके एक बढ़िया फंड बना सकें। आज हम आपके लिए एक ऐसी रिटायरमेंट scheme लेकर आए हैं जिसके अंदर आप एक बार पैसे निवेश करके अपने लिए हर महीने बीस हज़ार रुपये की इनकम शुरू कर सकते हैं। और दोस्तों, इसी पैसे में से पाँच हज़ार रुपये यानी बीस हज़ार रुपये जो इनकम आपको हर महीने होगी, उसी में से पाँच हज़ार रुपये निकाल कर अगर आप swp के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप करीब नौ करोड़ तेरह लाख रुपये का फंड बना सकते हैं। और वो भी यहाँ पर swp plan में जो पैसे आप निवेश करेंगे वो बढ़कर भी करीब दो करोड़ चौवन लाख रुपए हो जाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर इस स्मार्ट तरीके से अगर आप निवेश करते हैं तो लॉन्ग टाइम में आप अपने लिए एक शानदार प्रॉफिट बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये scheme उन लोगों के लिए काफ़ी शानदार रहेगी जो एक बार अपने पैसे को निवेश करके उस पर हर महीने एक इनकम भी शुरू करना चाहते हैं और यहाँ पर एक स्मार्ट तरीके से उसी पैसे में से थोड़े पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। तो ये कैसे पॉसिबल होने वाला है, इसे हम कैलकुलेशन के साथ भी आपको समझाएंगे। और दोस्तों, hdfc की जो scheme हम लेकर आए हैं उस scheme ने अगर लॉन्ग टाइम की बात करें तो काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिया है। यही वजह है कि यहाँ पर अगर आप निवेश करते हैं तो किसी भी scheme LIC या फिर post office या फिर आप बैंक एन्युटी डिपॉजिट scheme की बात करें उससे भी ज़्यादा return हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखिए और कैलकुलेशन आप अच्छे से ध्यान से समझिए ताकि आप इसके अंदर एक स्मार्ट तरीके से निवेश करके अपने लिए एक शानदार प्रॉफिट बना सकें। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले हम बात करते हैं scheme के return के बारे में, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों, scheme का ऑल टाइम का return 19.64% है। अगर बात करें पिछले पाँच साल की तो scheme का return 14.15% का है। तीन साल की बात करें तो scheme ने 22.42% का return दिया है। दोस्तों, ऑल टाइम के return की बात करें तो काफ़ी शानदार है 19.64% का। जिस scheme की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है HDFC retirement saving fund. इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉकों में निवेश किया जाता है। अब दोस्तों बात करें कि कैसे इसके अंदर आपको निवेश करना है, तो mutual funds के अंदर आप तीन तरह से निवेश कर सकते हैं। पहला swp यानी सिस्टमेटिक investment plan, इसके अंदर आप हर महीने थोड़े-थोड़े पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाते हैं। दूसरा होता है swp plan यानी सिस्टमेटिक विड्रॉवल plan, इसके अंदर आप एक बार पैसे निवेश करके हर महीने एक बड़ा फंड बनाते हैं। और तीसरा होता है लमसम यानी एक बार पैसे निवेश करके लॉन्ग टाइम में आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम दो plan यानी swp और sip दोनों को मिक्स करेंगे और देखेंगे कि कैसे इसके अंदर आप बीस हज़ार रुपये का एक हर महीने पे आउट ले सकते हैं और उसी में से पाँच हज़ार रुपये निकाल कर निवेश करते हैं इसी scheme में swp के थ्रू, तो वो फंड कितना बड़ा बन सकता है। अगर हम बात करें scheme के एनएवी की यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है thirty one rupees ninety six पैसे का। दोस्तों, एनएवी होता है mutual funds scheme का यूनिट प्राइस। जो भी पैसे आप इसके अंदर निवेश करेंगे और जो एनएवी का प्राइस होगा इसके हिसाब से ही आपको यूनिट लॉट की जाएंगी। रेटिंग की बात करें तो फाइव है और फंड साइज दो हज़ार सतासी करोड़ रुपए है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस mutual fund scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। बात करें हम यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो किन स्टॉकों के अंदर निवेश किया गया है, तो यहाँ पर दोस्तों आपका पैसा ICICI bank, HDFC bank, Reliance industry, Infosys, housing development finance corporation, state bank of India, जो दोस्तों बेहतरीन कंपनी है, उनके अंदर आपका पैसा निवेश किया गया है। अगर बात की जाए एक्सपेंस रेशियो की तो ये भी कम है 0.90% का। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो होता है mutual fund scheme का खर्चा, जो भी पैसे आप इसके अंदर निवेश करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है इतने परसेंट पैसे काटने के बाद जो करंट एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती है। अगर बात करें फंड मैनेजमेंट टीम की तो इस फंड को मैनेज करें शोभित मल्होत्रा 2016 से। बात करें हम यहाँ पर HDFC mutual fund house की तो इंडिया में सेकंड नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी टेंथ दिसंबर 1999 को और कंपनी के पास जो एयूएम है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब चार लाख उनतालीस हज़ार करोड़ रुपए का है। यानी इतने पैसे लोगों ने अलग अलग स्कीमों के अंदर HDFC mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों ये तो बात हुई scheme की, इसका जो ऑल टाइम का रिटर्न है वो है करीब 19.64%। लेकिन आने वाले टाइम में अगर आपको सिर्फ 19% एनुअली का रिटर्न मिलता है और आप इसके अंदर एक बार पैसे निवेश करते हैं और हर महीने इनकम शुरू करते हैं बीस हज़ार रुपये की और इसी बीस हज़ार में से पाँच हज़ार रुपये आप swp के थ्रू निवेश करते हैं, तो यहाँ पर आप कैसे एक बड़ा फंड बना सकते हैं इसे हम कैलकुलेशन के साथ समझते हैं। तो दोस्तों ये कैलकुलेशन आपको बहुत ध्यान से समझनी है। तो दोस्तों ये हमारे पास एक swp calculator यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉवल plan का कैलकुलेटर। यहाँ पर अगर आप एक बार निवेश करते हैं पंद्रह लाख रुपये और हर महीने इनकम शुरू करते हैं बीस हज़ार रुपये की, रिटर्न हमने एक्सपेक्ट किया है आने वाले टाइम में 19% का। इस पैसे को इस swp plan में अगर आप पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो यहाँ पर पाँच साल के अंदर आपको करीब बारह लाख रुपए का पे आउट मिलेगा बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से, और आपके पंद्रह लाख रुपए बढ़कर करीब सोलह लाख अस्सी हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये हो जाएंगे। अब दोस्तों ये जो बीस हज़ार रुपये की इनकम हर महीने आपके बैंक खाते में आ रही है, इसी में से आपको पाँच हज़ार रुपये निकाल कर इसी फंड के अंदर swp के थ्रू निवेश करने हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप इस पैसे को swp शुरू करते हैं पाँच हज़ार रुपये की और इसमें भी आपको रिटर्न मिलता है 19% का। इस swp को आप कंटिन्यू करते हैं पाँच साल के लिए, क्योंकि आपके जो पैसे हैं वही पैसे निकाल कर आपको यहाँ पर हर महीने निवेश करने हैं, कोई पंद्रह लाख के अलावा निवेश नहीं करना है। तो दोस्तों यहाँ पर इसके हिसाब से आप टोटल तीन लाख रुपए का निवेश करेंगे पाँच हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से, और आपको जो एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा वो दो लाख दो हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये का होगा, यानी कि टोटल आपके पास करीब पाँच लाख दो हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये होंगे पाँच साल के बाद। इसी तरह दोस्तों इस swp plan में इस पैसे को अगर आप कंटिन्यू करते हैं दस साल के लिए तो यहाँ पर बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको चौबीस लाख रुपए का पे आउट मिलेगा और आपके पंद्रह लाख रुपए बढ़कर इक्कीस लाख ग्यारह हज़ार छः सौ पचानवे रुपये हो जाएंगे। और दोस्तों इस swp को अगर आप कंटिन्यू करते हैं पाँच हज़ार रुपये महीना, तो यहाँ पर आपके जो पैसे हैं इस पर जो रिटर्न मिलेगा वो करीब ग्यारह लाख बानवे हज़ार दो सौ सतासी रुपये का होगा। छः लाख रुपए जो आपने swp के थ्रू निवेश किए हैं उन्हें मिलाकर आपको करीब सत्रह लाख बानवे हज़ार दो सौ सतासी रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस swp plan में इस पैसे को अगर आप कंटिन्यू करते हैं पंद्रह साल के लिए तो बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको छत्तीस लाख रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके पंद्रह लाख रुपये बढ़कर करीब इकतीस लाख चालीस हज़ार तीन सौ छप्पन रुपये हो जाएंगे। इसी तरह यहाँ पर यही पाँच हज़ार रुपये इसमें से निकाल कर आपको एस I P continue करनी है करीब पंद्रह साल तक। तो दोस्तों यहाँ पर आप पाँच हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से नौ लाख रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो आपको रिटर्न मिलेगा वो करीब बयालीस लाख दो हज़ार पाँच सौ एक रुपये का होगा, यानी कि टोटल पंद्रह साल के बाद इक्यावन लाख दो हज़ार पाँच सौ एक रुपये मिलेंगे। दोस्तों इस swp plan में अगर आप इस पैसे को कंटिन्यू करते हैं 20 साल के लिए तो बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको 48 लाख रुपए का पे आउट मिलेगा और आपके 15 लाख रुपए बढ़कर पचपन लाख पचानवे हज़ार एक सौ पाँच रुपये हो जाएंगे। इसी तरह इस एस I P को अगर आप कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर 20 साल के लिए तो पाँच हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आप टोटल इसके अंदर 12 लाख रुपए का निवेश करेंगे और आपको एस्टिमेट रिटर्न जो मिलेगा वो एक करोड़ तेईस लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ सतासी रुपये का होगा, यानी कि 20 साल के बाद आपके पास करीब एक करोड़ पैंतीस लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ सतासी रुपये होंगे। दोस्तों इस swp plan को आप कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर 25 साल के लिए तो बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से आपको 60 लाख रुपए का पे आउट मिलेगा और आपके 15 लाख रुपए बढ़कर एक करोड़ चौदह लाख तिरपन हज़ार चार रुपये हो जाएंगे। इसी तरह इस एस I P को आप कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर 25 साल के लिए तो दोस्तों यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से टोटल निवेश जो होगा वो पंद्रह लाख रुपए का होगा। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो तीन करोड़ उनतालीस लाख तीन हज़ार अड़तीस रुपये का होगा, यानी टोटल आपके पास 25 साल के बाद तीन करोड़ चौवन लाख तीन हज़ार अड़तीस रुपये होंगे। दोस्तों इस swp plan को आप कंटिन्यू करते हैं तीस साल के लिए तो यहाँ पर बीस हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से बहत्तर लाख रुपये का पे आउट मिलेगा और आपके पंद्रह लाख रुपये बढ़कर दो करोड़ चौवन लाख बत्तीस हज़ार बाईस रुपये हो जाएंगे। इसी तरह इस एस I P को आप कंटिन्यू करते हैं तीस साल के लिए तो आपके पाँच हज़ार रुपये हर महीने के हिसाब से टोटल इसके अंदर अट्ठारह लाख रुपए का निवेश होगा। इसमें जो रिटर्न मिलेगा वो करीब आठ करोड़ पचानवे लाख पैंसठ हज़ार सात सौ चवालीस रुपये का होगा, यानी टोटल तीस साल के बाद आपके पास करीब नौ करोड़ तेरह लाख पैंसठ हज़ार सात सौ चवालीस रुपये होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ करोड़ रुपए के प्लस swp plan से आपको करीब ढाई करोड़, यानी कि टोटल अगर हम बात करें तो करीब साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए तक का फंड आप बना सकते हैं। यानी कि दोस्तों आप सिर्फ एक बार पंद्रह लाख रुपए का निवेश करके अपने लिए हर महीने एक इनकम भी शुरू कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये आपको ये मिलते भी रहेंगे और यहाँ पर इसी में से पाँच हज़ार रुपये निवेश करते हैं आप वहाँ पर एस I P के थ्रू, तो आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। तो दोस्तों स्मार्ट तरीके से अगर आप निवेश plan करते हैं तो अपने लिए एक शानदार प्रॉफिट बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क होता है, इसलिए आप हमेशा जब भी mutual fund scheme के अंदर निवेश करें अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी सलाह ज़रूर ले लें। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।